नमस्कार, एक बार फिर हमारी मुलाकात हो रही है आपसे इस खास प्रोग्राम में जहां पर हम कोविड नाइन्टीन बीमारी, उससे उससे जो खतरा है हम सभी पर और उसके साथ में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन यानी जो, जो देश भर में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के जरिए देश भर में एडल्ट्स को वैक्सीन लगाया जा रहा है, इस पर खास जानकारी और क्या कुछ नई जानकारी हमारे हाथ लगी है, इस पर भी हम आज बातें करेंगे। तो हमारे साथ एक बार फिर हमेशा की तरह हो गई है हेल्थ मिनिस्ट्री की vaccine taskforce की है डॉक्टर Rachel Devi, जो पिछले कई हफ्तों से बहुत व्यस्त और थोड़ी सी बीमार भी है, लेकिन अपना समय उन्होंने निकाला है हम सभी के साथ जानकारी देने के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद और स्वागत है आपका डॉक्टर देवी।
शुक्रिया। गुड टू बी बैक फिर से बात करने के लिए कोविड के बारे में ना, वैक्सीन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
डॉक्टर देवी, आ, कुछ अच्छी खबर आई है पिछले कुछ दिनों में और कर्फ्यू की कुछ कर्फ्यू जो टाइम फ्रेम है इसमें कुछ बदलाव आया है। बहुत दिनों बाद कुछ अच्छी खबर आई है और ये खासकर इस कारण से हुआ है क्योंकि Fiji में जो संख्या है जिन लोगों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन से पूरी तरह से सुरक्षा मिल रही है, यानी फुली वैक्सीनेटेड पीपल, ये फोर्टी परसेंट से ऊपर चला गया है। तो इसके कारण अब धीरे-धीरे, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने बताया है कि जैसे-जैसे ये नंबर और ऊपर जाएगा वैसे-वैसे और भी चीजों में बदलाव आएगा और जो भी रिस्ट्रिक्शंस थे उसे धीरे-धीरे हटाया जाएगा। तो इस पर आप और जानकारी दीजिए, देश भर में वैक्सीनेशन साइट्स पर अब क्या कुछ हो रहा है और हमारे ख्याल से ज्यादातर लोग अब अपने सेकंड डोज के लिए आ रहे होंगे।
जी हाँ, शुक्रिया धनंजय। मेरे ख्याल से आज कल रात का जो स्टेटिस्टिक्स देख लो तो अभी तक देश भर में चारों हमारा जो मेडिकल डिविजन्स है उसको लेकर देश भर में हमने more than half million five four nine eight three six vaccinations कर चुके हैं। ये फर्स्ट डोज ही है और सेकंड डोज जो है two four nine seven two six ये आज तक जो कल हम कल कल सांझ तक हम कर चुके हैं। और अगर ये इसके परसेंटेज में देख लो तो 93.7% करीबन 94% फर्स्ट डोसेस हो गया है हमारा जो इनिशियल टारगेट था, और 42.6% हो गया है सेकंड डोसेस का। हम ये जानते हैं कि अभी अगर अभी देख लो हमारा जो वैक्सीनेशन का नंबर्स जो एवरी डे होती है, इवन अगले सब जो सप्ताह खत्म हो गया वो सप्ताह में हमने सेकंड डोसेस ज्यादा एडमिनिस्टर किया है और फर्स्ट डोसेस थोड़ा कम, because हम नजदीक आ रहे हैं ना अपना टारगेट का, तो वो कम होती जाएगी। आ, मगर हमारा सेकंड डोसेस है जो बहुत ही ये बारीकी से काफी बढ़ रही है अब, तो ये अच्छी बात है। मगर जब ये वैक्सीनेशन कवरेज हम देखते हैं और जानते हैं कि भाई अब सेकंड डोसेस इंक्रीज होगी जैसे हम आगे बढ़ेंगे, इसमें हमें एक चीज ख्याल करना है कि अगर हमारा सेकंड डोज ड्यू हो गई है, आकर वैक्सीनेशन लगवा ले, क्योंकि अगर आपको ड्यू हो गई, आपको ये प्रोटेक्शन नीडेड है। Because एक चीज़ ख्याल करना, जब हम ये बॉर्डर खोलेंगे, आना जाना होगा और सबका वगैरह, सबको हमें प्रोटेक्शन देनी है। अगर आपका ड्यू है तो आप उसके, आप एक फ़ायदेमंद जगह पे हो, तो फुली वैक्सीनेटेड हो तो उसमें और ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो हम जानते हैं कि हमने पहले भी कहा, फिर भी, फिर अभी भी कहते हैं कि जो पहला डोज है अबाउट 73% इफेक्टिवनेस होती है, माने 73% आपको बचाती है सीवियर बीमारी से, अस्पताल जाने, भर्ती होने से या मृत्यु से। अगर सेकंड डोज के बाद में दो हफ्ते बाद इसे देख लो तो उस समय हमें और ही उतनी ninety, ninety two, ninety three percent उसमें हमें प्रोटेक्शन देती है, 92% जो है अस्पताल जाने से या सीवियर सिम्टम्स होने से या मृत्यु से। तो ये बहुत ही फ़र्क है फर्स्ट और सेकंड डोज में। तो हम ये डेफिनेटली इंकरेज करेंगे कि हम वैक्सीनेशन कराएं तो दोनों वैक्सीन लगवाएं ना।
समाज से ऐसी कुछ जानकारी भी सामने आ रही है, लोगों से हम बातें भी करते हैं और जबकि, और जबकि हम Fijivillage वेबसाइट पर जब स्टोरीज भी डालते हैं कोविड नाइन्टीन से संबंधित, तो कुछ लोगों का कमेंट्स भी आता है जो शायद अपना पहला डोज लगवा लिए हैं और फिर दूसरा डोज नहीं लगवाना चाहते। ऐसा कुछ, ऐसी कुछ जानकारी है, स्टेट्स है आपके पास कि मान लो कि कुछ कई लोग, लोगों ने पहला डोज लगवा लिया था, फिर दूसरा डोज लगवाने के लिए समय पर नहीं आए हैं, ऐसा कुछ पॉपुलेशन है जिसको लेकर हमें चिंतित होना चाहिए?
अभी हमारे पास ये जो स्टेट्स है तो अभी तो मैं नहीं पता है, मालूम है, हमारे पास अभी नहीं है, आ, आ, मगर हमें सिस्टम में इसको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। आ, मगर एक रकम से देख लो तो हम जब नंबर्स देख रहे हैं तो हम उस, उस प्रकार अच्छा जा रहे हैं। मगर एक और चीज़ भी है कि ये जो सेकंड डोसेस का है, कोई कोई लोग ये कहते हैं कि भाई मुझे फर्स्ट डोज लगा था, काफ़ी बैड साइड इफेक्ट्स हुआ था, बुखार चढ़ गई थी, सर चकरा था रहा था, मुड़ी सर खराब से बहुत ही पिरा रहा था वगैरह, या you know दो तीन दिन तक वगैरह। वो साइड इफेक्ट्स है, वो साइड इफेक्ट्स नॉर्मल ही है। और आ, मगर उसको ओवरकम करने के लिए हम जानते हैं, हमने शुरुआत से भी कहा है भाई अगर कुछ वैसा हुआ आप इंश्योर करें आप ढेर से पानी पिए वगैरह, पेनाडोल ले टाइम पे, समय पे, चार छः घंटे पर। और जब सेकंड डोज आती है, सेकंड डोज पे बहुत ही कम।
साइड इफेक्ट्स होती है। कभी कभी कुछ भी नहीं या कभी कभी थोड़ा ही। तो मैंने अपने खुद में आज आजमाया था कि फ़र्स्ट डोज में थोड़ा मेरा साइड इफेक्ट्स हुआ था, जो साइड जो ये बुखार वगैरह था। मगर जो सेकंड डोज जब ने मैंने लगाया, ज़्यादा करके मैंने कुछ पेनाडोल भी नहीं लिया या वगैरह, बुखार भी नहीं कुछ था। तो ये एक चीज़ है जो इंसान को थोड़ा फ़र्क कर देती है कि भाई अच्छा मैं सेकंड डोज ना लगाऊँ। पर अगर उस इंफॉर्मेशन पे मत रहिए कि आप सेकंड डोज ना लगाए। मेरे ख्याल से बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप अपना सेकंड डोज लगाए और अपने टाइम से भी लगाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसके अलावा you know मैं वही इनकरेज करूँगी कि सेकंड डोज लगाना बहुत ही बहुत ही बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि क्योंकि ये जो इफेक्टिवनेस है, जो प्रोटेक्शन हमें और ज़्यादा देती है ना।
डॉक्टर देवी, जबकि हम इस दूसरे डोज के बारे में बातें कर रहे हैं जो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, हम सभी के लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे बच्चों के लिए, क्योंकि हम सभी जानते हैं और कुछ लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि मैं क्यों लगवाऊं ये वैक्सीन या क्यों लगवाऊं ये दूसरा इंजेक्शन या दूसरा डोज, क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन के केसेस तो फैलते जा रहे हैं, ये समाज में हमेशा ही रहेगा, तो मैं लगवाऊं या नहीं लगवाऊं इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन एक डॉक्टर होने के नाते हैसियत से आप कृपया समझाएँ कि जबकि ये बीमारी रहेगी हमेशा के लिए, लेकिन ज्यादा से ज्यादा लोगों का समाज में कोविड नाइन्टीन से पूरी तरह से सुरक्षित हो जाना, फुली वैक्सीनेटेड, इससे एक समाज में अगर सभी लोग फुली वैक्सीनेटेड हो जाते हैं तो इस बीमारी का एक जगह से दूसरे जगह तक जाने का जो चांसेस ये बहुत कम हो जाएगा, बीमारी कमजोर हो जाएगी। तो इस पर भी आप थोड़ा प्रकाश डालें।
जी शुक्रिया। हाँ, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है because हमने काफ़ी लोगों ने कहा भी है भाई मुझे क्यों लगवाना है वैक्सीन, क्योंकि वैक्सीन लगाने के बाद में भी हम कोविड पॉजिटिव हो सकते हैं। हाँ, हमने शुरुआत से कहा कि हाँ, एक इंसान हो सकता है कोविड पॉजिटिव, उसमें कम भी है जब आप फुली वैक्सीनेटेड हो जाओ। इसमें स्टडीज भी दिखा रही कि ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट दुगनी हो जाती है कि आप पॉजिटिव हो सकते हो या ट्रांसमिट कर सकते हो वगैरह। मगर इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट फ़र्क ये हो जाती है कि जब आप वैक्सीनेटेड हो जाते हो, आपको जो ये साइंस एंड सिम्टम्स है कोविड वायरस का बहुत ही कम हो जाती है। जैसे मैंने अभी कुछ देर पहले कहा कि आपको ये जो सवियर कोविड नहीं हो, होती है या अगर होती है तो कम सीरियस से होती है, और ये जो मृत्यु है या अस्पताल जाने को ये सब ये सब भी बहुत ही कम हो जाती है। तो उस प्रकार देखो तो ये वैक्सीनेशन, और हम ये शुरुआत से कह रहे हैं कि कोविड कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन जो है ये एक क्यूआ नहीं है। वहाँ वैक्सीनेशन साइट पे मत भागिए जब आप ऐसे फील कर रहे हो कि आपको कोविड हो गया है, उस समय वो वैक्सीन आपको नहीं बचाएगी, because specially जब ये फ़र्स्ट डोज का है।
आपको वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन का शुरुआत से यही रीत है कि आप वैक्सीनेशन अभी लगाए तो आपको आगे जाकर सुरक्षित मिलती है, आपको प्रोटेक्शन मिलती है, आपकी ये रक्षा करेगी। और ये ऑब्वियसली हमने अभी जैसे कहा ये सर्टन परसेंटेजेस पे भी है ना, फर्स्ट डोज का 73%, सेकंड डोज का इफेक्टिवनेस हमने 92% पे देखा, ये ऊपर नीचे हो सकती है। तो ये कुछ 100% भी नहीं है। और एक और चीज भी हम इसमें कह दें कि मानो अगर आपको आपको वैक्सीनेशन नहीं लगा या आप मानो मानो आप लोग फुली वैक्सीनेटेड हो, तो फुली वैक्सीनेटेड के बाद में ख्याल करना, अभी Fiji देश भर में हमने 50% नहीं पास किया है और काफी जन अभी फुली वैक्सीनेटेड नहीं हुए हैं। तो वैक्सीनेशन के अलावा हमें कोविड-19 का जो प्रोटोकॉल्स है ये शुरू ये कंटिन्यू करनी है, क्योंकि हमें अपने आप को सिर्फ नहीं बट हमारे जो अगल बगल में भी इंसान है उनको भी प्रोटेक्ट करनी है, because उन, उन लोगों ने शायद के बाद आ, बाद में वैक्सीन लगवाया है वगैरह। तो ये वैक्सीनेशन कोविड-19 और सब जो सेफ प्रैक्टिस मेजर्स है उसके संग ही चलती है, सिर्फ वैक्सीनेशन ही नहीं आ, अलग से काम कर रही ना करेगी। तो वैक्सीनेशन एक है और एक इम्पोर्टेंट भाग है उसमें, मगर सब चीज लो तो हमें हमें सब मेजर्स अभी करना है, क्योंकि हम अभी उस सेफ जोन में नहीं है जहां वहां पे स्प्रेड नहीं हो सकती है और मृत्यु नहीं हो सकती इंसान का वगैरह। और, और हम एक और चीज भी देख ले, जब हम मृत्यु देखते हैं Fiji भर में, हम ये चीज देखते हैं कि ज्यादा करके मृत्यु जो है ऑलमोस्ट 80% से ज्यादा हमारी अनवैक्सीनेटेड पॉपुलेशन में हो रही है अनफॉर्चुनेटली, और ये बुजुर्ग में भी है ना, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। तो अपना सेकंड डोज या अगर आप अभी तक फर्स्ट डोज भी नहीं लगा पाए, प्लीज आप राइट इन्फॉर्मेशन पाकर अपना फर्स्ट डोज लगा लें और अपना सेकंड डोज भी जब समय आएगा।
डॉक्टर देवी, ऐसे कुछ इलाके हैं Fiji में जहां पर अभी कुछ खास अवेयरनेस चल रहा है या फिर वैक्सीन लगाने के लिए जोरों से काम हो रही है, इसको लेकर आप जानकारी दे सकते हैं? क्योंकि पहले था तो सेंट्रल डिवीजन में ही केसेस बहुत ज्यादा फैल रहे थे, लोगों की मौत हो रही थी। इसके बाद में केसेस वेस्टर्न डिवीजन में भी चले गए और फिर वहां पर काफी ज्यादा लोगों की मौत होने लगी थी। केसेस लंबा वनुआ लेवू भी पहुंच गया है और फिर इसके साथ में कंदावू में, अन्य आइलैंड में भी, आइलैंड्स में पहुंच गए हैं। तो क्या कुछ अब योजनाएं हैं आपकी टीम की जहां तक वैक्सीनेशन का सवाल है?
जी हाँ, शुक्रिया। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा जो ये आखिरी समय टारगेट पॉपुलेशन जो बचती है, डिफिकल्ट पॉपुलेशन होती है सब सब टाइम, ये बहुत ही आसान नहीं है इसको इसको रीच करना। तो इसमें हमारा ये ज्यादा करके इसको टर्म देते जैसे मॉप अप नहीं, हम वहाँ पे जाकर वापस रिविजिट करते हैं, वापस वगैरह। मानो एक गांव है वहाँ पे हमें फिर से जाना पड़ता है, देखना पड़ता है कि भाई किसको वैक्सीनेशन लगा किसको नहीं लगा, और हम इंफॉर्मेशन देते हैं, शेयर करते हैं कि अच्छा ये वैक्सीनेशन क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि का, काफ़ी जन जब हम अगले समय जब जाते हैं तब उनका मन बदल जाता है, तो वो वैक्सीनेशन चाहते हैं लगवाने के लिए और किसी का कारण से नहीं पहुंच पाते वैक्सीनेशन साइट। तो हमारे अभी जो ये जब हमने 80% पास कर दिया है, 90% का भी पास कर चुका है, हम, हम पास कर, कर चुके हैं हमने। अब ये जो मॉपअप का जो स्टेज है, हम बहुत ही बारीकी से इसको जो होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच है, जो ये पूरा एनडीएमओ डायरेक्टर उसका टीम है, हमारा टीम है और काफी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस है, इसमें हम सब पूरे एक टीम मिलाकर हमारा वैक्सीनेशन टीम है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, ये सर्वेस कर रहे हैं सिर्फ वैक्सीनेशन का और भी ज्यादा और भी ज्यादा सर्विस कर रहे हैं, और उसमें वैक्सीनेशन एक भाग है और उस भाग में जब हम देखते हैं वैक्सीनेशन को तो उसमें हमें पता चलता है कि कहाँ कहाँ पे ज़्यादा करके कहाँ कहाँ पे वैक्सीनेशन नहीं हुई है या शुरुआत में वो लोग नहीं चाहते थे बट मगर अब चाह रहे हैं ये वैक्सीनेशन लगवाना। तो हम क्या कर रहे हैं, जब वो होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच का जो टीम है, जब वो लोग फाइंड आउट करते हैं तो वो हमारे लिए ऑर्गेनाइज करते हैं वो साइट्स पर, तो हमारा टीम जा रहे हैं। और ये सिमिलर अप्रोच अब वेस्टर्न डिवीजन में भी हो गई है और नॉर्दर्न में भी मेरे ख्याल से इंक्रीज होगी अब। जैसे ये जस्ट अप्रोच है मॉपिंग का, मॉपिंग एक्सरसाइज का जो ये हमारा जो कार्य काम, ये काम है, तो ये बात बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाती है हमारे लिए। और कि हम, हमें कभी-कभी जैसे मैंने कहा, लोग अपना you know decisions बदल देते हैं बाद में जाकर, क्योंकि uh, उसको और ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाती है। जैसे हम uh, ये सेशंस करते हैं उनको और ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाती है और वो लोग अपना मन बदल देते हैं और वगैरह। तो ये, ये हमारा अभी है जो देखो तो ये हमारा कार्य है। अलावा, इसके अलावा जो नॉर्मल वैक्सीनेशंस हो रही है, जो सेकंड डोसेस और फर्स्ट डोसेस जो वैक्सीनेशन साइट्स पे, इसके अलावा ये काम हो रही है और ये एक अलग सा टीम है जो ये कर रही है।
डॉक्टर देवी, पिछले हफ्ता पार्लियामेंट सेशन में इस बात का खुलासा हुआ था, हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर इफ्राइम वांगाइनिबेते ने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर खुद अपनी टीम के साथ जो फाइजर वैक्सीन है इसको उपलब्ध करने को लेकर कड़ी मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, बातचीत हो रहा है इसको लेकर, खासकर जो हमारे जो बच्चे हैं 12 टू 17 इयर्स जो कैटेगरी है, ये अगला चरण रहेगा वैक्सीनेशन का जो आपकी टीम संभालेगी जब आने वाले सप्तों या महीनों में। तो इसको लेकर आपकी ओर से क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ हमारे माता-पिता और खास करके 12 से 17 सालों के बीच के जो लोग हैं वो जानना चाहेंगे कि आने वाले महीनों में क्या वो वैक्सीनेट हो सकेंगे?
जी शुक्रिया धनंजय। हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे बच्चे को लेकर, because मेरे ख्याल से बहुत ही माता पिता काफ़ी घबराए हुए हैं, आ, क्योंकि जब मानो अगर स्कूल जाना है कैसे हम उन लोगों को बचाएंगे, क्योंकि सब you know जगह से लड़कन आ रहे हैं स्कूल पर वगैरह। मगर बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हम अपने बच्चे को भी बचाएं ना इस बीमारी से, क्योंकि ऑलरेडी हमने दो मृत्यु देख लिया है, दो तीन, फिफ्टीन ईयर ओल्ड और एक ग्यारह साल का जो बच्चा था। Um, और इन एजेस को देख लो तो ये इन वैक्सीनेशंस इन ये पॉपुलेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये सही बात है कि हम एक्सप्लोर कर रहे हैं वैक्सीनेशंस बच्चे के लिए, ज़्यादा करके ट्वेल्व टू सेवनटीन का अब, क्योंकि एटीन अबव हमने ऑलरेडी कर दिया है कि एटीन अबव हमने ऑब्वियसली एस्ट्राजेनेका उसका है वहाँ पे, तो वो तो सही है, वो तो uh, चल रही है। मगर ये जो एटीन बिलो का है, सेवनटीन इयर्स वगैरह नीचे देखो तो ट्वेल्व टू सेवनटीन फाइजर वैक्सीन है। और ये एक चीज़ हम जान जाए कि फाइजर का वैक्सीन जो है ये जो काफ़ी रेगुलेटरी अथॉरिटीज बॉडीज है इसको एंडोर्स कर चुके हैं। और uh, मेरे ख्याल से अभी अगर किसी ने न्यूज़ नहीं पढ़ा तो अभी जल्द ही यही सप्ताह अमेरिका ने इसको फुल लाइसेंस भी दे दी है। Fiji ड्रग एसोसिएशन उनको फाइजर वैक्सीन को फुल लाइसेंस भी मिल गई है। अब वो सिर्फ इमरजेंसी लिस्टिंग में नहीं है उन उनके लिए, बट वो फुल लाइसेंस भी मिल गई है। अभी डब्ल्यू एच ओ में तो वो बदला नहीं है, बदलाव नहीं हुआ है, मगर ये फर्स्ट वैक्सीन है जिसको फुल लाइसेंस मिल गई है। तो तो ये इसमें इसमें काफ़ी सेफ्टी डाटा है जो हम यूज़ करेंगे। और जैसे और भी देश में रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ ने एंडोर्स किया है, वैसे हमारे देश में भी, Fiji में भी एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो इन फाइजर का वैक्सीन देखकर, इसको सेफ्टी डाटा को देखकर एंडोर्स करेगी, कहेगी अच्छा ये ठीक है या नहीं ठीक है हमारे बच्चे के लिए। और ये रेगुलेटरी अथॉरिटी जो है ये एक बोर्ड है और ये का, काफ़ी टेक्निकल लोगों से बना हुआ है। तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप्स है। मगर और काफ़ी जानकारी इस फाइजर वैक्सीन और बच्चे का जो वैक्सीनेशन होगी आने सप्ताह में हम उसके ऊपर और ज़्यादा बात करेंगे जब थोड़ा सॉलिडिफाई हो जाएगी जो इन्फॉर्मेशन है हमारे पास। मगर अभी के लिए हम ये कह सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और हम सब कोई एक संग काम कर रहे हैं, और जैसे समय आएगी तब हम उस पर और बात कर सकते हैं।
डॉक्टर देवी, पिछले कुछ हफ्तों में ये बात भी सामने आई है कि जो कोविड 19 वैक्सीन लगाने के बाद लोगों को एक कार्ड मिलता है और जिस पर स्टैंप होता है, जो ये दर्शाता है, कंफर्म करता है कि इस व्यक्ति को कोविड 19 के दोनों वैक्सीन लग गए हैं, ये व्यक्ति अब सुरक्षित है। तो इस कार्ड या नकली कार्ड भी सामने आए हैं जगह जगह पर, कुछ मार्केट्स में कुछ वेंडर्स नकली कार्ड्स ले जाने की कोशिश घुसने की कोशिश कर रहे थे नकली कार्ड्स दिखाकर। तो इसको लेकर क्या कुछ जानकारी देना चाहेंगे आप, जबकि इस पर पुलिस भी छानबीन कर रही है? हालाँकि ये हुआ है और इससे क्या कुछ खतरा हमारे समाज को, हमारे लोगों को हो सकता है, जबकि कोई ऐसा भी व्यक्ति है जो कह सकता है कि मैं पूरी तरह से वैक्सीनेटेड हूँ, हालाँकि उसके पास नकली कार्ड होगा।
जी शुक्रिया धनंजय, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला चीज ये है, पहला चीज ये है कि हम झूठ बोल रहे हैं अपने आप से और हमें जो प्रोटेक्शन वैक्सीनेशन से मिलती है वो हम उसको त्यागते हैं, वो और वो, वो बहुत ही you know हमारे लिए एक इंडिविजुअल के लिए बहुत ही खराब चीज़ हो जाती है, क्योंकि जब हम वैक्सीनेटेड होते हैं तभी हमें प्रोटेक्शन मिलती है, वो फेक कार्ड से प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी। बट फर्स्टली ये ये जो कार्ड्स है हम वेरीफाई करते हैं। हमारा तीन ती, रास्ता है जो जिसको हम ये वेरीफाई कर रहे हैं। फर्स्ट ये है, ये जो हमारा जो ये वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम का है, एंड then उसके बाद में हर एक हेल्थ फैसिलिटी उन लोगों के पास एक मैनुअल बुक भी है जहाँ पे आपका नाम लिखा जाता है जब आपको वैक्सीन मिलती है। और थर्ड है जो कॉन्सेंट कार्ड्स हम कहते हैं उसे, जो हर एक इंसान साइन करती है वैक्सीन लेने से पहले, डोज वन हो या डोज टू। तो ये तीन चीज़ है और हम आ, हमारे पास कार्ड्स आए हुए हैं, हमने हम इसे वेरीफाई कर कर हम वापस इंफॉर्मेशन देते हैं कि अच्छा ये आ, सही बात है, ये सही है कि गलत है, आ, या इसमें क्या आ, क्या हम करेंगे आगे। तो ये इस ये चीज़ हम यूज़ करते हैं वेरिफिकेशन के लिए। और ये वैक्सीनेशन कार्ड तो सिर्फ ज़्यादा करके ये जो आपको रिमाइंड करती है कि भाई मेरा सेकंड डोज कब है और इंटरिम का जो आइडेंटिफिकेशन है कि आपको क्या vaccine dose one dose two मिला है। और जैसे मैंने कहा ये वेरिफिकेशन प्रोसेस है हमारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए।
जबकि इस कार्ड पर हम बातें कर रहे हैं तो एक और सवाल है, क्या आगे चलकर कुछ योजनाएँ हैं जबकि कुछ लोगों का कार्ड कोनर कॉर्नर कॉर्नर में फटने लगा है या कुछ चीजें उनमें से मिटने लगी है, वॉलेट में धर लो तो ये टेढ़ा हो जाता है और कुछ लोग घर पर ही रख रहे हैं लेकिन जा रहे हैं और सोच रहे हैं कि शायद कोई मुझे पूछेगा कि आपके पास कार्ड है या नहीं, ऐसे भी स्थिति सामने आ रही है। तो कुछ योजना है कि इसे इलेक्ट्रॉनिक कर दिया जाए, जैसे फोन में अभी लोग स्मार्टफोन के जरिए के Fiji ऐप को स्कैन कर रहे हैं, इस तरह की कुछ योजनाएँ हैं इस कार्ड को लेकर?
जी शुक्रिया धनंजय, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और मेरे ख्याल से आ, आ, मैंने ये, ये जो एरिया है जो जो डिजिटल प्लेटफॉर्म का, ये ज़्यादा करके भी डिजिटल Fiji लुक आफ्टर कर रही है, मगर जैसे आई I think मेरे ख्याल से डिजिटल Fiji ने लाइक कहा भी है कि आगे जाकर वैक्सीन पासपोर्ट जो है कि जो मूवमेंट्स वगैरह में वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाएगी। और uh, मैं उसके बारे में उतना तो नहीं जानती हूँ अभी, बट uh, वो डिजिटल प्लेटफॉर्म तो uh, होगी और uh, इसलिए उसको जो हमारा जो वैक्सीनेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम है बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो वो सिस्टम में वो सिस्टम में सब इंफॉर्मेशन होनी uh, होगी तो तब हम uh, ये जो वैक्सीनेशन का जो पासपोर्ट है वगैरह सब उसके बारे में तब वो स्टेप एक एक इम्पोर्टेंट स्टेप हो जाती है। मगर ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसके बारे में बात हो रही है और ज़्यादा करके मेरे ख्याल से डिजिटल Fiji ही उस पर और जानकारी दे सकती है।
आखिरी सवाल डॉक्टर देवी जाने से पहले, जैसे कि हमने शुरू में बातें की थी, ये खास समय है लोगों के लिए जो अडल्ट है या जो पहला वैक्सीन लगवा चुके हैं कोविड नाइन्टीन के लिए, चाहे एस्ट्राजेनेका हो चाहे मॉडर्ना हो, कुछ भी हो, हम सभी की सुरक्षा के लिए, हमारे बच्चों की सुरक्षा के लिए ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि हम सामने आए और दूसरा डोज लगवाएं। यही एक चीज़ है जो अन्य चीज़ों को होने के लिए दरवाज़ा खोल सकती है, हमारे बॉर्डर्स खुल सकते हैं, कर्फ्यू आवर्स फिर से बदले जा सकते हैं। अगर ये नंबर्स ऊपर नहीं गए या शायद फिफ्टी पर आकर अटक गया तो हमारे हम सभी के लिए मुसीबत ही रहेगी आने वाले महीनों में, क्योंकि हम बहुत समय से बंद है एक देश में और टूरिस्ट के ना आने से बहुत ज़्यादा क्षति पहुंची है हमारी इकोनॉमी को और अन्य चीज़ों को। तो इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
जी शुक्रिया धनंजय। दैट्स और वो वो देख लो, जैसे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा ना, जैसे कि हमारा वैक्सीनेशन नंबर्स जो इंक्रीज होंगे वैसे स्टेप बाय स्टेप क्या होगा। और आपने सही कहा है कि हमें अपना लाइफ बैक टू नॉर्मल लानी है। पहला है कि ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हेल्थ फैक्टर है कि हम अपने आप को बचाएं ना, हमारा प्रोटेक्शन जो है, और ये जो प्रोटेक्शन है हमें दोनों डोसेस से मिलती है, सिर्फ एक से नहीं, दो डोसेस हमारे लिए ज़्यादा प्रोटेक्शन देती है और एक कम देती है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि ये हमारा प्रोटेक्शन जो है मैक्सिमम रहे। और आगे जाके शायद के बाद जब साइंस बताएगी कि हमें बूस्टर डोसेस नीडेड है तो वहाँ पे हम बूस्टर डोसेस भी लगवाएंगे जब जब उसको you know जब एंडोर्स हो जाएगी बाय डब्ल्यू एच ओ। मगर उसके अलावा देखो तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि हम फुली वैक्सीनेटेड हो जाए।
एंड जो प्रोटेक्शन देती है वो बहुत ही ज़्यादा है। आई मीन 93 परसेंट काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्शन है। और ये हमारी सिर्फ हमें प्रोटेक्शन नहीं बट हमारी लाइफ भी नॉर्मल सी पे लेके आएगी। एंड जितना जल्द हम जो आठ सप्ताह हमने जब पास कर दिया अपना वैक्सीन लगवा ले, और अगर किसी ने मॉडर्ना वैक्सीन लगाया ट्वेंटी एट डेज बाद आपको सेकंड डोज भी लग सकती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम वो अपना स्केड्यूल जो है फॉलो करें, तो जल्द से हम काफ़ी लोगों काफ़ी लोग जैसे काम पर जा सकेंगे या वगैरह ना अपना अपने घर जाएंगे। का, काफ़ी जन मेरे ख्याल से स्टक भी है कोई कोई इलाके में, अब अपना घर भी नहीं जा पाए हैं। You know सबको नॉर्मल सी लेके आनी है ज़िंदगी में। और आपने सही कहा कि ये बॉर्डर तो हमें खोलनी है एक ना एक दिन, और इस बॉर्डर खोलने के लिए हमें सबको प्रोटेक्शन लेनी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट। और ये वैक्सीन्स एक काम है, वैक्सीन के अलावा हमने पहले भी कहा है हमें कोविड सेफ बिहेवियर्स भी करनी है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाती है इसमें।
देवी, आपने अपना समय निकाला इस खास प्रोग्राम के लिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
तो ये था खास इंटरव्यू हेल्थ मिनिस्ट्री की वैक्सीनेशन टास्क फोर्स की Head Dr Rachel Devi के साथ में। याद रखिए, आपको जाकर पूरी तरह से वैक्सीनेट होना है। पहला डोज ले लिया है और अब समय आ गया है कि आप जाकर दूसरा डोज ले। देश भर में वैक्सीनेशन साइट्स खुले रहते हैं हर सप्ताह, हर दिन, और आप देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के Facebook पेजेस पर, Fijivillage Facebook पेज पर, Fijivillage वेबसाइट पर वैक्सीनेशन साइट्स को आप देख सकते हैं और ड्राइव थ्रू के जरिए भी आप जाकर लगवा सकते हैं वैक्सीन्स देश भर में। और अगर आप अभी कदम नहीं उठाएंगे उठाएंगे तो जरूर हम सभी पर जो ये मुसीबत है ये बनी रहेगी। एक और प्रोग्राम के साथ हम अगले सप्ताह जरूर उपस्थित हो जाएंगे। नमस्कार।